ये जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, इसलिए आपको अपने पैसे का भरपूर आनंद उठाना चाहिए। लेकिन इसके साथ ही आपको अपने पैसे को मैनेज करना भी है, क्योंकि अगर ये आपका फाइनेंस बैलेंस होके रहता है और आप अपने पैसों की पूरी जानकारी रखते हैं तो आप अपने जिंदगी का भरपूर मजा भी ले सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि अपनी जिंदगी का मजा तो उठाइए, लेकिन अपनी हद में जरूर रहिए। Hello everyone, welcome back to my channel real life with tuku. कैसे हैं आप लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और सेहतमंद होंगे और आप लगातार मेरी वीडियो के साथ भी बने हुए होंगे। दोस्तों, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पैसों का अहमियत तो हमारे लाइफ में होता है, लेकिन क्या हमारे जीवन से ज्यादा होता है। तो एक एग्जाम्पल यहाँ पे ये है कि मान लीजिए कि अगर कोई बंदूक हमारे सर पे रख के कहता है कि या तो अपने पैसे दो या फिर अपनी जिंदगी, तो हम क्या करेंगे? हम कुछ भी बिना सोचे हुए सबसे पहले अपना वॉलेट निकाल के दे देंगे और तुरंत वहां से चलते बनेंगे। तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि यहाँ हमने पैसों को इम्पोर्टेंस नहीं दिया, अपने लाइफ को ज्यादा इम्पोर्टेंस दिया, क्योंकि अगर हम जिंदा रहेंगे तो हम और भी पैसे कमा सकते हैं और भी पैसे हमारे पास आ सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको हर जगह पैसे को अहमियत नहीं देना है। दोस्तों, कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि इस वीडियो में मैं बात करूंगी, मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि बहुत खर्च है, बहुत खर्च है, और मैंने हर बार जितने भी खर्च हैं उसको मैंने बताया है कि आपको कैसे अपने खर्च को बैलेंस करके और आपको अपना बजट तैयार करके आपको अपना जो जो मैंने बहुत सारे बचत के टिप्स भी बताए हैं कि आपको कैसे मनी सेव करना है। लेकिन इसके अलावा भी अगर आपको परेशानी आ रही है तो मेन चीज पकड़नी है कि कहाँ कमी है, और आज इस वीडियो में हम वही बात करेंगे कि कमी कहाँ है जहां हमारे खर्च बढ़ते जा रहे हैं और हमें पता भी नहीं चल रहा है और हमारे पैसे क्यों नहीं बच रहे हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक नम्र निवेदन है कि अगर आप लोगों ने अभी तक real life with tuku को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इसमें सबसे पहला हमारा पॉइंट है डिसाइड your own limit. कहने का मतलब यहाँ पे ये है दोस्तों कि आपको अपना स्टार्टिंग पॉइंट जानना बहुत जरूरी है। अब स्टार्टिंग पॉइंट का मतलब यहाँ पे ये है कि आपको ये जानना है कि आपको कितने अमाउंट ऑफ मनी की जरूरत होगी।
दोस्तों, अगर लोगों से ये पूछा जाए कि आपको कितने पैसों की जरूरत है या आपकी जो अभी इनकम आ रही है क्या आप उससे सेटिस्फाइड हैं, तो मोस्टली लोगों का यही जवाब आता है कि जितनी इनकम आ रही है अगर उसका पचास परसेंट इंक्रीज हो जाता है तो हमें सेटिस्फैक्शन हो जाएगा। लेकिन रियल में ऐसा होता नहीं है। अगर वो पचास परसेंट इंक्रीज हो जाए तो हमें और ज्यादा की चाह बढ़ जाती है। ये नेचुरल चीज है। एक बार नाइनटीन एटी में एक रिसर्च किया गया था जिसमें मिडिल क्लास, लो क्लास और हाई क्लास के जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको एक साथ रखा गया था और उन्हें कहा गया था कि आपको अपने खुशी का, हैप्पीनेस का जो स्केल है वो मेजरमेंट करना है और ये स्केल मेजरमेंट जो है वो एक से पांच के बीच में होना चाहिए। इसमें जो मिडिल क्लास और लो क्लास के लोग थे उनका जो मैक्सिमम जो जवाब हुआ वो दो से तीन स्केल के बीच में ही हुआ। कहने का मतलब उन्होंने सबने यही जवाब दिया था कि हमारा जो भी अभी इनकम है उसमें अगर पचास परसेंट का भी इंक्रीमेंट हो जाए तो हमें संतुष्टि मिल जाएगी। दोस्तों, अगर जैसे एग्जाम्पल एक देते हैं कि मान लीजिए आपके पास दस बारह जूते हैं या आपके पास पांच छह पर्स हैं और आप उसमें से हमेशा एक ही जूते को या एक ही पर्स को यूज करते हैं, तो इसका मतलब क्या बनता है? इसका मतलब ये बनता है कि आपको शॉपिंग करने का तो शौक है लेकिन उस चीज को पहनने का या यूज करने का कोई शौक नहीं है। कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि आप अपने स्ट्रेस को या अपना जो भी तनाव है उसको खत्म करने के लिए आप परचेजिंग तो कर लेते हैं लेकिन वो आपको सेटिस्फेक्शन नहीं दे पाता है। और जब आप उस चीज से बोर हो जाते हैं तो फिर बाहर निकल जाते हैं कुछ नए चीज को सर्च करने के लिए। तो ये कब तक बनता रहेगा और ऐसा कब तक चलता रहेगा? दोस्तों, बहुत लोगों का कहना यह है कि हमें ब्रांडेड कपड़े में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन हम ब्रांडेड कपड़े को इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि अगर हम उसे वियर करते हैं तो हम अट्रैक्टिव लगते हैं और हम नोटिसेबल लगते हैं। तो बस इस चीज के लिए आप ब्रांडेड कपड़े या आईफोन या फिर रोलेक्स की जो घड़ी होती है उसके लिए बिल्कुल तैयार रहते हैं और अनाप शनाप खर्च करते रहते हैं। तो अगर आप, इससे यही चीज क्लियर होता है कि अगर आप कितने भी महंगे चीज को खरीद लेते हैं, घर में लेकर आ जाते हैं, तो आपको केवल क्षणिक जो खुशी होती है वही मिलेगी, आपको सेटिस्फैक्शन कभी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आपके अंदर ये आ, है हैबिट कि आपको जब मन करता है और आप कुछ भी उठा के लेके आ जाते हैं क्योंकि आपको वो पसंद है, तो ऐसे में आपका खर्च बढ़ेगा ही और यही आपके पैसे खर्च हो रहे हैं और आपको ये चीज ध्यान देना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों, इस पॉइंट में मैंने आपको ये बताया है कि आपके जो पैसे खर्च कहाँ हो जा रहे हैं ये समझ में नहीं आ रहा है, तो ये एक पॉइंट हुआ। अब अगर आपको जानना है कि क्या वाकई हमारे खर्च ज्यादा हैं तो उसके लिए जो हमारा दूसरा पॉइंट है वो है आपको अपने लाइफ टाइम इनकम और जो आपका नेटवर्थ है उसको कंपेयर करना होगा। दोस्तों, इस पॉइंट में आपको करना क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए आप लोग इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। आपको इससे पता चलेगा आपका कितना लाइफ टाइम इनकम हुआ है। उस चीज का एक आप डायरी में पहले बनाओ। अब वो तो आप कैसे पता करोगे कि आपका लाइफ टाइम इनकम क्या हुआ है, तो आप अपने बैंक का जो भी रिकॉर्ड है उसको एक बार टटोलिए और आप चेक कीजिए कि आपने कहाँ कहाँ ट्रांजेक्शन किए हैं, उसको एक बार आप कहीं लिख लीजिए। अब आपको दूसरी तरफ जाना है कि आपको अपने नेटवर्थ का पता करना है। नेटवर्थ में जो भी आपने, जैसे कि मान लीजिए कैश रखे हैं या फिर कोई बॉन्ड रखे हैं या आपने सोना ज्वेलरी रखा है, आपका कोई रियल एस्टेट है, आपका कोई म्यूचुअल फंड है, आपका इंडेक्स फंड है, या जो भी एसेट्स आपके हैं उसको आप एक जगह नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद आपको करना यह है कि जो आपके ये एसेट हैं उसका अभी जो मतलब वर्तमान टाइम में जो मूल्य है उससे आपको आंकना है। अगर आपका नेटवर्थ का जो वैल्यू है वो आपके टोटल इनकम से ज्यादा आता है, मतलब कि आप बिल्कुल सही जगह पे हैं, आपका जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो सही है और आप अपने सही डायरेक्शन में भी मूव कर रहे हैं। लेकिन अगर आपका नेटवर्थ जो है आपके टोटल इनकम से कम है तो यहाँ पे आपको अपने आप को चेक करने की जरूरत है और यहाँ आपको समझ में आना चाहिए कि आपके खर्चे कहाँ हो रहे हैं। दोस्तों, ये जो पॉइंट है ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में अब हम बात करेंगे। तीसरा पॉइंट जो यहाँ पे है वो है कि आपका calculate the exact amount of your wage. कहने का मतलब ये है कि ये पॉइंट ये कहता है कि आप पर आवर कितना कमाते हैं, ये चीज आपको क्लियर करना बहुत जरूरी है। दोस्तों, अगर मैक्सिमम लोगों से पूछा जाए कि आप काम क्यों करते हैं तो सबका जवाब यही आएगा, पैसों के लिए। और उन पैसों से उन्हें जो बेसिक नीड है या जो भी उनका काम है वो वो सारा कुछ वो पैसा ही क्लियर करता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहते हैं कि हम समाज की भलाई करें या फिर हम कोई ऐसे स्किल सीखें, उस काम को काम के थ्रू हम कोई ऐसा स्किल सीखें जिससे सोसाइटी में हम मदद कर सके। लेकिन यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि अगर आप सोसाइटी में भी हेल्प करने का सोच रहे हैं या आप सोच रहे हैं कि ये काम करना हमें ज्यादा पसंद है, तो उसके लिए भी कहीं ना कहीं पैसे की तो जरूरत पड़ती ही है। और आप चाहते हैं कि हम समाज सेवा करें तो उसके लिए आपको पैसा कमाना भी तो बहुत जरूरी है। तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि अगर आप खर्च ज्यादा करते हैं तो आपको ये पता करना बहुत जरूरी है कि आपका इनकम पर आवर कितना है। दोस्तों, अगर आप ये चीज जान जाएंगे कि आपका पर आवर कितना इनकम है, तो अगर आप कहीं खर्च करते हैं तो वहां आपको फील जरूर होगा कि हमने बारह घंटे या फिर हमने चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे काम किए, तो जो हम आज खर्च कर रहे हैं वो पैसा जो है हमारा वो उतने दिनों का है, उतने घंटों का मेहनत है, तो आप वहां खर्च करना बंद कर देंगे। देखिए, बात ये होता है कि अगर हम बीस हजार पच्चीस हजार महीना भी कमाते हैं और अगर हमें कोई कह दे कि अस्सी हजार का आईफोन ले लो, कोई बात नहीं, आप ई एम आई पे ले सकते हो। बहुत लोग ई एम आई के सपोर्ट में रहते हैं कि आप ई एम आई पे ले सकते हो और हमारे पास क्रेडिट कार्ड भी है और हम ले भी लेते हैं कि कोई बात नहीं, अगर हम पर महीना पांच हजार या तीन हजार रुपए का ही ई एम आई लगाते हैं तो हमारे पास एक चीज तो हो जाएगा, एक आईफोन तो हो जाएगा, हमारा स्टेटस तो मेंटेन होगा। लेकिन आप एक बार ये अनुमान जरूर लगाइएगा कि ये जो अस्सी हजार का आपका फोन है, इसको परचेज करने के लिए आपको चार महीने, अगर बीस हजार तनख्वाह है तो चार महीने आपने मेहनत की है, तब जाके आपके पास एक इतना बड़ा अमाउंट जमा हुआ है। अगर आप ये जब तय करने लगेंगे कि आपको पैसों का क्या वैल्यू है और पैसे खर्च करने का क्या दर्द होता है, तो आपके पैसे जरूर बचेंगे। दोस्तों, ये जो मैंने आपको तीन पॉइंट बताए हैं, तीनों पॉइंट से ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपके पैसे कहाँ आ रहे हैं और कहाँ खर्च हो रहे हैं, और आप शायद इंस्पायर होके खर्च करना भी कम कर दीजिएगा। तो होपफुली आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि आखिर आपके पैसे खर्च जो आप कहते हो कि बहुत ज्यादा है, पैसे कम है, तो आप बताओ कि खर्च आपके कहाँ हो रहे हैं और आप किस पॉइंट के थ्रू आप बता सकते हैं कि आपका खर्च ज्यादा हो रहा है। तो दोस्तों, होपफुली आपको ये वीडियो मेरी बहुत अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इसके साथ आप मेरे टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और आप मेरे इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं। दोस्तों, फिर मैं मिलती हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.